आपके नॉर्मल लाइटिंग है, LED नहीं है अगर अगर आपन बूट स्पेस की बात करें तो यह ही से इगनिशन अगर अगर से अगर हम दिखाएं आपको तो LED है लांप्स हैं अलांग विद डाइट साइड में भी LED DRLD है जो हम आपको अन करके दिखाएंगे और अगर इस साइड जाएं तो यहां पर राइट कनेक्ट एडिशन है यह टॉप मॉडल है एक्सिस का और यही हम अगर अगर इगनिशन अन करके अपन दिखाएं तो सुजुकी का लोगो आएगा और स्पीडोमेटर डिजिटल है डूडूट कनेक्शन है अब अगर हम आगे से वापिस दिखाएं आपको तो यह LED लाइटिंग है और यह DRLD के जो के साइड में है अभी दिन के टाइम में उत्ते विजबिल नहीं होंगे लेकिन अगर तो यहां पर नॉर्मल लाइटिंग है LED नहीं है पेट्रोल लिड जो है वो सिर्फ की से ही ओपन होगी और यह एक बड़ा ड्रॉबैक है अक्सिस वन ट्वेंटिफाइफ टू थाज़ाएं के साथ इसके अलावा बूट अगर अगर अपन खोलना चाहेंगे तो यहीं दी गई है जिसमें के USB कनेक्शन के लिए पोर्ट है जहां से आपने मोबाइल को चार्ज कर सकते हैं और यह LED लिट है तो यह रात में भी इसलिया फाइंड कर लेंगे इसके लावा यहां थोड़ा सा स्टोरेज कॉप्शन दिया हुआ हुआ है और इसकी आप के बारे में आ आप तीन चीज़ देख सकते हैं जो के ओड़ामीटर है ट्रिप मीटर वन ट्रिप मीटर टू में अपना यह वोल्टेज है बैटरी का और यहां पर ओड़ामीटर है यह नीचे मोड बटन दिया है अगर इसको आप स्विच करेंगे तो वह ब्लूटूथ से पेर करने के लि काफी अच्छा दिया गया है आप देख सकते हैं एक हेलमेट रखा हुआ है उसके साथ मेंने गोप्रो का कैमरा भी का बॉक्स गोप्रो बॉक्स भी रखा हुआ है जो कि एजिली इसमें फिट हो जा रहा है और इसके अलावा इसके बूच्छे में कुछ नहीं है थोड़ा फर्स्ट बॉक्स और शोटी से टूल किट भी इसी में सुटी गई है इसको बापिस फिक्स कर देते हैं और इसको बन कर देते हैं और लेट्स गो फर राइड तो यहां पे हमने नविगेशन ओन कर लिया है इस गाड़ी का और अभी यह दिखा रहा है हमने एक लोकेशन डा इंडिकेटर है यह एंजिन फॉल्ट कहीं पे भी आ रहा है तो वह दिखाएगा यह अपने इंडिकेटर है यहां पर हाइब लो बीम कॉप्शन दिया है यह इंडिकेटर है और अगर आपन देखे तो यहां काफी आकवर्ड पोजीशन पर यह किल स्विच और एंजिन स्ट और यहीं अगर में दिखाऊं तो इसको ब्रेक करके और स्टार्ट हो जाती है आवाज आपने सुन ली होगी यहां पर एक यूएसबी चारजिंग पोल्ट है यह डिस्क ब्रेक वाली मॉडल है तो इसमें मैं आपको हाइब रिकिंग करके भी दिखाऊंगा यह फ्यूल इं सर जांगा, बीबीच में अपने साका अर्फ इसको आपीस में एककॉनोमी मोड भी आता रहेगा वह बताता रहेगा इसके बारे में। अगर आपको चाहूं तो मैं अगर आपको चाहूं तो हाट ब्रेकिंग करके भी दिखाता हूं किस तहा की हाट ब्रेकिंग होगी इसमें अभी हम लोग है अगर हम आपको हाट ब्रेकिंग करके दिखाएंगे ब्रेकिंग काफी अच्छी है इस गाड़ी में यह हाट ब्रेकिंग हमने करी इस तहां से ब्रेकिंग काफी अच्छी है इस गाड़ी में अगर अगर इस ब्रेक् स्केड नहीं हो रहा है इसका फ्रंट एंड रेर बहुत अच्की ब्रेकिंग है आज पंपर तो गाफी आने है यह हमने बापिस ले ली यह गाड़ी इस नियुकर बोला था अब यह बोल रहा है हलका सा लेट में और पर इस पर ना चाहिए काफी अच्छा नारिकिकी इस्स्सिंप है इनलो का च्युक्कि आ इस एक रहा था कि वह बोलेगा आप सीटा जाके डाइड लेगा यह ठीकर आपर रहा है कि आपको ले लेट में ले लेना है I know it won't be audible to you, but because my mobile is in my left pocket, I'm getting a little sound. It's a good ride quality, as such, we've reached our location very close. We've added our location to the Bhopal Gate. And now, you can see, we're taking a ride here, because our navigation system is on our website. If someone calls us, he will notify us. If someone calls us, he will notify us. And if there are messages coming from the WhatsApp, even the WhatsApp calls will notify us. He's telling us that you can turn from here. It's about 40 meters estimated. It's about 30 meters. This is our Bhopal Gate. We've been able to get back to the destination. And we've been able to reach our destination. This is our destination. And we've reached it. And if someone calls us, we'll see how it will be. We'll show you how it will. Now, our Bluetooth is connected. Now, we can see how it's notified from our mobile. We'll see how it's notified from our mobile. Let's see. We'll see. You can see the caller's name also. Who's calling is also written in the name. And you can't call call here. You can try and cut and pick. But obviously, you can find the phone. We'll see how it's called. अब हम वट्साइब मेसेज दलवा रहे हैं और देखे हैं कि किस तनाश इसको नोटिकाई करता है वह वह सैगे अधर कुछ भी रहा है या नहीं हो रहा है अ कि अन्जाओ करते हैं वह चुछ नोटिफिकाईश रहा हो वाट्सप सब्सक्राइब मेच देख सकता है कि आया है मैं मैं यहां पर मैंसीज नहीं देख रहा है मैं जो को साइटिक हैं तो में घो एफ इस अगें और आणि रहा है कुछ इस प्रश्रोंग कि अपर में लंके अज़गा अजय करें। नारे काफी अच्छी शूतर हैं, इस फीचर लोड़ेड हैं, अज युची अजय अजय करें। 1,03,000 रुपीज है तो if you are going for 1,00,000 I think this is not the best option you are having अगर आप एक लाग रुपे इन्वेस्ट करी रहे हैं और जिस साना साथ कल पेट्रोल की प्राइज बड़ी रहे हैं I think you should go with an electric bike but yes this power and everything that you are getting for in this segment जो के पेट्रोल से अगर पेट्रोल से अगर पेट्रोल करें तो अगर पेट्रोल करें तो फोड़ी और रादा रदा रिफाइंड है तो यह उसमें पीचर्स नहीं है पीचर्स के पीचर्स अगर आप जाना पसंद करते हैं and you are a feature freak so you can go with this one else I think Activa 6G was better than this क्योंके at the end of the day it's just about engine refinement and that's it and अगर कोई छीज आप देखें तो that'll be the mileage दोनों चीजों है Activa 6G excels but this is a 125cc scooter है and this is a different segment so let's not compare it with that लेकिन this is a good thing but I'll suggest के आप लो अभी भी Activa 6G के साथ ही जाएं so this is my final verdict about this one thank you keep watching and do subscribe